हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? दोस्तों, मैं हूं रवि गिरी और आप मेरा चैनल देख रहे हैं रविगिरी बाबा का सच। जो भी नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट किया करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन होती है ना, उसको दबाना ना भूलें, ताकि आपको ये वीडियो टाइम टू टाइम मिलते रहें और आप घर घर आयुर्वेद को फैलाने के लिए मेरे सहयोगी बने। और मेरे वीडियो अगर आपको अच्छे लगे तो उनको शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, आज मैं तीन चीज़ों का एक मिश्रण बताने जा रहा हूँ। आपकी एड़ी से चोटी तक की बीमारियों को भगाने का काम करेगा ये मिश्रण। आप ये मानिए कि आपकी पेट से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है, पेट में अपच है यानी खाना नहीं पच रहा है, बदहजमी हो रही है, आपके गैस बन रही है, एसिडिटी बन रही है, पेट में गुड़गुड़ हो रही है, आपके कब्ज हो रही है, ऐसा अगर है तो ये नुस्खा आपके लिए है। अगर आपको खांसी हो गई है, आपके फेफड़ों में बलगम जमा हो गया है, आपके पेचिश की समस्या है, अगर पेचिश है जिसको संग्रहणी रोग भी कहते हैं, तो पेचिश है वो भी आपकी इसी रोग, इसी नुस्खे से ठीक हो जाएगी जो मैं तीन चीज़ों का मिश्रण बता रहा हूँ। आपके अगर यौन रोग की कोई समस्या है वो भी ठीक हो जाएगी। शीघ्र पतन है या वीर्य का पतलापन है, ऐसा कुछ भी है तो आपके इस रोग, इस नुस्खे से ठीक हो जाएगा। आपके अगर कील मुहासे है, चेहरे के ऊपर कील मुहासे हैं, वो भी ठीक हो जाएंगे। बहुत गजब का नुस्खा है आपके सामने मैं जो दे रहा हूँ। इसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज़्यादा है। रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने के कारण हम बार-बार बीमार पड़ने लग जाते हैं, यानी हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को ये बढ़ाने वाली चीज़ है। तो आप इसको करके देखें, आपके हार्ट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा असर डालेगा, हार्ट को मजबूत करेगा, हार्ट की रिदम जो इरेगुलर हुई खड़ी है उसको भी ठीक करेगा। तो ये नुस्खा मैं आपको बता रहा हूँ, आप लिख लेना। तीन चीज़ें हैं सिर्फ, और मेरे बताए अनुसार जैसे आप खाएंगे तो आपको 100% नहीं 500% लाभ होगा। आप करके देखें इस नुस्खे को। इसमें आपको बता रहा हूँ, पहली चीज़ है सौंफ, दूसरी चीज़ है चिरौंजी और तीसरी चीज़ है खसखस। सौंफ, चिरौंजी और खसखस। आपको क्या करना है कि इन तीनों चीज़ों को ले लेना है, सौंफ, चिरौंजी और खसखस, और लेना बराबर मात्रा में है, चाहे 10-10 ग्राम लो, चाहे 50-50 ग्राम लो, चाहे 100-100 ग्राम लो, और ज़्यादा भी ले सकते हैं।
बराबर बराबर मात्रा में तीनों को लेना है। तो 100-100 ग्राम जैसे आपने बराबर मात्रा में ले लिया तीनों को, 100-100 ग्राम ले लिया, 300 ग्राम वजन हो गया। तो आपको क्या करना है कि इनको चिरौंजी को छोड़कर सौंफ और खसखस, जिसको पोस्त दाना कहते हैं, पोपी सीड भी कहते हैं, तो आपको क्या करना है कि इनको हल्की आंच के ऊपर हल्का हल्का रोस्ट कर लेना है ताकि ये पीसने में आसानी से पीस जाए। ज़्यादा जला नहीं देना इनको, हल्का हल्का रोस्ट करना है। उसके बाद में इन तीनों चीज़ों को अलग-अलग पीस कर एकदम से महीन पाउडर बना लेना। जब ये तीनों का पाउडर बन जाए, चिरौंजी है इसका थोड़ा पाउडर बनते समय थोड़ा सा दरदरा रहेगा, कोई बात नहीं, इसमें कोई बात नहीं है। बाकी तीनों चीज़ें जो है आपको क्या है कि पीस कर मिला लेना है और बराबर की मात्रा में, यानी 100-100 ग्राम लिया है, 300 ग्राम आपका वजन है तो 300 ग्राम ही आपको मिश्री ले लेनी है। मिश्री मिला के, मिश्री कौन सी, जो सिट्टे वाली मिश्री होती है, सिट्टा मिश्री बोलते हैं, जिसके अंदर धागा होता है एक, वो मिश्री लेनी है, वो बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। तो ये तीनों चीज़ के साथ में बराबर की मात्रा में मिश्री मिलाकर, पीसकर मिश्री को मिला लेना, मिलाकर एक डिब्बे में डाल के रख लेना और एक चमची सुबह, एक चम्मच दोपहर, एक चम्मच शाम को आप इसको इसी प्रकार लेना। पानी के साथ ले सकते हैं, दूध के साथ ले सकते हैं, गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं, ठंडे पानी के साथ, ठंडा पानी मतलब नॉर्मल पानी, फ्रीज वाला नहीं, तो इन पानी के साथ में आप ले सकते हैं। इस प्रकार दिन में तीन बार आपको लेना है। अगर कोई बच्चे को देना चाहते हो, जिस बच्चे की याददाश्त कमज़ोर है, वैसे भी शरीर में कमज़ोरी है, तो उसको भी आप दे सकते हो, तो उसको आधा आधा चम्मच की मात्रा में देना है। लेकिन ध्यान रहे, बारह साल से छोटे बच्चे को दवाई ऐसी नहीं देनी है। बारह साल से बड़ा है, बारह से पंद्रह साल तक का, तो उसको आधा आधा चम्मच आप खिला सकते हैं, उसकी याददाश्त बहुत तेज़ हो जाएगी। तो आप इसको एक एक चम्मच दिन में तीन बार देना है, तीन बार लेना है आपको। और फिर देखना कि जितने मैंने रोग बताए हैं, सौ परसेंट नहीं पाँच सौ परसेंट आपके ठीक हो जाएंगे। आप करके देखना। और मैं एक नया वीडियो फिर आपके सामने ले रहा लेके आ रहा हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।